Hello everyone, students, today we will study class 5th worksheet number 27 in English. In this worksheet we will study topic grammar. So let's start. Question 1 is complete the sentences by choosing the proper word from the given choices. बच्चों यहाँ पर कुछ ब्रैकेट में चॉइसेस दी गई हैं वर्ड्स की, इनमें से करेक्ट वर्ड को चूज करके सेंटेंस को कंप्लीट करना है। So let's see. First is have you eaten the sweets, what will come, as, all and, ये चॉइसेस हैं तो यहाँ पर क्या होगा, all. Have you eaten all the sweets, क्या आपने सारी मिठाइयाँ खा ली हैं। Next is did all the work, किसने सारा वर्क किया, शी, ही और हर। तो यहाँ पर सी और ही दोनों ही आ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर कोई ऐसा मेंशन नहीं है कि वो एक बॉय है या गर्ल है। सो सी और he did all the work, उसने सारा वर्क किया। Next is did you eat a cake in the park. So students यहाँ पर तीन चॉइस हैं, at, in and out. In यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है तो यहाँ पर क्या होगा, इन, क्योंकि आउट तो लिख नहीं सकते और ना ही at. So did you eat a cake in the park. Next is the book is under the chair, किताब जो है चेयर के नीचे है, बट अबव एंड ब्लैक। तो यहाँ पर अंडर जो वर्ड है ये इंडिकेट करता है कि चेयर के नीचे है, तो हम अबव नहीं लिख सकते और ना ही बट लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, ब्लैक चेयर की किताब काली चेयर के नीचे है। नेक्स्ट है I need go to school today, तो यहाँ पर क्या आएगा, टू फोर देन में से to, I need to go to school today, आज मुझे स्कूल जाना है। Next is the cat is very all because और लिटिल, बिल्ली जो है वो क्या है, बहुत छोटी है। The cat is very little. Next is we played a game of chess, chess का गेम कैसा होता है, हार्ड, स्लोली और हार्डी। तो गेम होता है हार्ड, इसलिए यहाँ पर क्या फिल करेंगे, we played a hard game of chess, हमने चेस का एक हार्ड गेम खेला। Next is put the bird in its cage house room, bird किस में रहती है, केज में, तो यहाँ पर क्या आएगा, केज। नेक्स्ट है दे फिनिश्ड ईटिंग, तो यहाँ पर क्या होगा, आर, हैव और नॉट। तो यहाँ पर फिनिश्ड जो है थर्ड फॉर्म है, तो थर्ड फॉर्म में हम क्या फिल करते हैं, have. They have finished eating, उन्होंने अपना खाना खत्म कर लिया है। Next is Ravi lost shoes, रवि के जूते खो गए हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा? अबाउट खोने वाले हैं या बिकॉज और हिज, तो यहाँ पर करेक्ट वर्ड होगा हिज। रवि के अपने जूते लॉस्ट हो गए हैं। Now question 2, fill in the blanks using the words given in the box. Box में जो वर्ड दिए गए हैं उन्हें यूज करते हुए ब्लैंक्स को कंप्लीट करना है। वर्ड्स हैं mine, ours, hers, theirs, his और yours. First is it is your toy, it is yours. ये एग्जाम्पल है बच्चों, यह आपका टॉय है इसलिए ये आपका है। Next is it is my bag, यह मेरा बैग है, इट इज माइन। तो हम दूसरी तरीके से इसे कैसे बोलेंगे? इट इज माइन, यह मेरा है। Next is it is our school, यह हमारा स्कूल है। तो हम दूसरी तरीके से इसे कैसे लिखेंगे? इट इज अवर्स, यह हमारा है। Next is it is her book, यह उसकी बुक है, इट इज हर्स, यह उसकी है। Next is it is their house, यह उनका हाउस है, इट इज देयर्स, यह उनका है। Next is it is his shoe, ये उसके शू हैं, इट इज हिज, ये उसके हैं। Next is it is your pen, यह आपका पेन है, इट इज योर्स, यह आपका है। Now question 3, complete the sentences by choosing the proper word from the given choices. यहाँ पर भी चॉइस दी गई है ब्रैकेट्स में, उनमें से करेक्ट चॉइस को चूज करना है और सेंटेंस को कंप्लीट करना है। For example, this is my house and that is hers, यह मेरा घर है और वह उसका। तो हम हर नहीं लिखेंगे, उसके के लिए यहाँ पर क्या वर्ड यूज करेंगे? Hers. Next is this is my mine ticket, तो यहाँ पर क्या होगा? माई टिकट, यह मेरा टिकट है। वेयर इज योर और yours, so yours will come, where is yours, आपका कहाँ है। Next is we have visited they और देयर हाउस मैनी टाइम्स, हम उनके घर पर कई बार विजिट कर चुके हैं। तो यहाँ पर उनके के लिए वर्ड यूज होगा their, their house. But they have never been to our और ours, so there will be ours, लेकिन वे हमारे यहाँ पर नहीं आए हैं। Next is these books are my और माइन, ये बुक्स मेरी हैं, so mine will come here. These books are mine, they are not her और hers, here will be hers, they are not hers, ये उसकी नहीं है। Next is this is him और his bag, so here will be his bag, this is his bag, यह उसका बैग है, एंड दैट इज हर्स, और यह उसका है। Next is my shirt is red, मेरी शर्ट रेड है। What is the colour of shirt, your और योर्स, तो यहाँ पर क्या आएगा? What is the colour of your shirt, आपकी शर्ट का क्या कलर है। नेक्स्ट इज योर और yours house is bigger than my और माइन, तो यहाँ पर लिखेंगे हम your house is bigger than mine. Next is My और mine birthday is on May 18, when is your और योर्स। तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे? माइन बर्थडे नहीं लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे my birthday is on May 18, when is yours. Now question 4, the letters of the below words are jumbled. नीचे जो वर्ड्स दिए गए हैं इनके जो लेटर हैं वो जम्बल्ड हैं। Find out what the word is. अब हमें ये पता लगाना है कि उनमें क्या वर्ड छिपा है। राइट इट, इसे लिखिए ऑन द स्पेस प्रोवाइडेड, जो जगह दी गई है उसमें। फर्स्ट वर्ड है ई ए डी एल, इसका करेक्ट वर्ड क्या बनेगा? Lead, L E A D. Next है ई एस ओ एम, तो इससे क्या वर्ड बनेगा? S O M E, some. Next is C E A P H, correct word इसमें से क्या बना सकते हैं? Cheap, C H E A P. Next is T L F O A, इसमें से करेक्ट वर्ड क्या बनेगा? Float, F L O A T. Next is M R A E D, इसमें से करेक्ट वर्ड हम क्या बनाएंगे? Dream, D R E A M. Next is G R H T I, इसका करेक्ट वर्ड क्या बना सकते हैं? Right, R I G S T. Next is R D M A I A R E, इसमें से करेक्ट वर्ड क्या बनेगा? Married, M A double R I E D. Next is H T O U S, correct word क्या होगा? Shout, S H O U T. Next is U I D E G, इसमें से करेक्ट वर्ड क्या बनेगा? Guide, G U I D E. Next is O Y N Y M N S, इसमें से करेक्ट वर्ड क्या होगा? Synonym, S Y N O N Y M S. Now next question, use is और are in the blanks. अब हमें इज आर का यूज़ करना है। For example, there lots of flowers in the garden, garden में बहुत सारे फूल हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा? Are, there are lots of flowers in the garden. Next is there a big dog in my yard, मेरे यार्ड में एक बिग डॉग है, बड़ा सा डॉग है, सो क्या आएगा यहाँ पर? Is, there is a big dog. Next is Tom going out today, तो यहाँ पर हम इज लगाएंगे या आर। टॉम यहाँ पर सिंगुलर है इसलिए हम यहाँ पर सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे। Is Tom going out today, क्या टॉम आज बाहर जा रहा है। Next is they going in the zoo, they जो है यहाँ पर प्लूरल प्रोनाउन है इसलिए हम प्लूरल प्रोनाउन के साथ प्लूरल वर्ब का यूज करेंगे। Are they going in the zoo, क्या वे जू जा रहे हैं, चिड़ियाघर जा रहे हैं। Next is it sunny day, it के साथ हम कौन सी वर्ब का यूज करते हैं? सिंगुलर का। It is sunny today. Next is who you playing with today. तो बच्चों ये जो सेंटेंस है ये गलत है। यहाँ पर क्या होगा? हु, हु के बाद हम वर्ब लिखेंगे, उसके बाद प्लेइंग विद यू टुडे, तो हम इसे इस तरीके से लिखेंगे, who are playing with you today, आज तुम्हारे साथ कौन खेल रहा है।
Next is they having fun at the park. तो दे क्या है, यहाँ पर प्लूरल प्रोनाउन है, तो दे के साथ हम कौन सी वर्ब यूज करेंगे? Are. They are having fun at the park, way park में फन कर रहे हैं। Next is what he doing, he के साथ हम कौन सी वर्ब यूज करते हैं? Singular verb. What is he doing, वह क्या कर रहा है। Next is there lots of birds singing today. तो यहाँ पर देयर के साथ हम क्या यूज करेंगे? Are, because there is lot of birds, birds जो हैं बहुत सारी हैं। Next is who going with you, आपके साथ कौन जा रहा है, तो हम क्या फिल करेंगे यहाँ पर? Is, who is going with you, आपके साथ कौन जा रहा है। Now question 6, write a story in about 120 to 150 words using the hints given below. 120 से 150 वर्ड्स की एक स्टोरी लिखनी है, नीचे हिंट्स दिए गए हैं उनका यूज करके। हिंट्स हैं sitting near a window, enjoying the rain on the mountains, pitter patter on the window, pain disturbs sound of the FM station, unable to access radio stations, fresh greenery all around, vibrant soothing smell of the wet soil, all of a sudden noise of the footsteps, heard doorbells rings. So story will be like this. One day, एक दिन, I was sitting near a window, मैं एक विंडो के पास बैठा था या बैठी थी। I was listening music on the radio, और रेडियो पर म्यूजिक सुन रहा था। And enjoying the rain on the mountains, और माउंटेन्स पर बारिश हो रही थी तो उसका भी इंजॉय ले रहा था। सडनली, अचानक, I heard a loud sound that is pitter patter on the window pane. अचानक से मैंने एक लाउड साउंड सुनी जो कि बारिश की बूंदों की थी और विंडो पेन पर जो गिर रही थी। Which disturb the sound of the FM station, जिसने एफएम स्टेशन की साउंड को डिस्टर्ब कर दिया। ड्यू टू थंडरिंग, और थंडरिंग के कारण my radio was unable to access radio station, जिसके कारण मेरा जो रेडियो था वो रेडियो स्टेशन तक एक्सेस करने में अनेबल था। There was fresh greenery all around my house, मेरे घर के चारों तरफ हरियाली थी। There were vibrant air and soothing smell of wet soil everywhere, कपकपाने वाली ठंडी हवा चल रही थी और जिसके कारण गीली मिट्टी की खुशबू चारों तरफ फैल रही थी। All of sudden noise of the footsteps heard, अचानक से मैंने फुटस्टेप्स की आवाज़ सुनी। And doorbells rings, tring tring, और दरवाजे की घंटी बजी, tring tring. My father was at the door, मेरे पापा दरवाजे पर थे। Now question 7, read and answer the question. यहाँ पर बच्चों एक पैसेज है जिसको पढ़ना है और उसके बाद इसमें से कुछ क्वेश्चंस हैं उनके आंसर देने हैं।
My dad is a soldier. मेरे पापा एक सोल्जर हैं। He goes to training camp every few month. वह प्रत्येक कुछ महीनों में ट्रेनिंग कैंप जाते हैं। I do not like it. मुझे अच्छा नहीं लगता when he goes to camp, जब वो कैंप जाते हैं। बिकॉज क्योंकि I do not get to see him for a long time, क्योंकि मैं उन्हें फिर बहुत टाइम तक नहीं देख पाती हूँ। When my dad does come home, जब मेरे पापा घर आते हैं, ही ऑलवेज सरप्राइज मी, तो वो मुझे हमेशा सरप्राइज करते हैं। Today I was at the spelling competition in my school. आज मैं अपने स्कूल में स्पेलिंग कॉम्पिटिशन में हूँ। आई वॉज नर्वस, मैं बहुत नर्वस हूँ। Because I was not a very good speller, क्योंकि मैं बहुत अच्छा बोलने वाली नहीं हूँ। When it was my turn, जब मेरा नंबर था, आई स्टूड अप, मैं खड़ी हो गई। माई टीचर सेड, मेरी अध्यापक ने कहा, Babita spell the word grateful, grateful शब्द को बोलो। आई थॉट, मैंने सोचा, that I could never spell that, कि मैंने तो ये वर्ड कभी बोला ही नहीं है। I was about to give up, मैं छोड़ने ही वाली थी। When I saw my dad in the crowd, और जब मैंने भीड़ में अपने पापा को देखा, he gave me two thumbs up, तो उन्होंने मेरी तरफ थम्स अप से इशारा किया। So I did my best, और इसीलिए मैंने बहुत अच्छा किया। And spelled grateful just for him, और उनके लिए मैंने जो वर्ड ग्रेटफुल था उसे बोला। Now question is where has Babita's dad been? Babita के फादर कहाँ थे? Babita's dad had been a soldier. Babita के फादर एक सोल्जर रहे थे जो कि कैंप में थे। Next question is why did Babita not like when her dad is going to camp? Babita को क्यों अच्छा नहीं लगा जब उसके पापा कैंप में जा रहे थे? Babita did not like when her dad is going to camp. Babita के फादर जब कैंप में जा रहे थे उसे अच्छा नहीं लगा बिकॉज क्योंकि she doesn't get to see him for a long time, क्योंकि फिर वह बहुत टाइम तक अपने पापा को नहीं देख पाती थी। Next question is next question is why did Babita's teacher ask her to spell grateful? Babita की टीचर ने उससे वर्ड जो ग्रेटफुल था उसे बोलने के लिए क्यों कहा? Babita's teacher asked her spell grateful. Babita की टीचर ने उससे ग्रेटफुल वर्ड को बोलने के लिए इसलिए कहा because she had participated in spelling competition in her school, क्योंकि उसने अपने स्कूल में एक स्पेलिंग कॉम्पिटिशन में भाग लिया था। Next question is what made Babita spell the word right? किसके कारण बबीता ने शब्द को सही बोला? Answer is the two thumbs up sign of her father made Babita spell word right. अपने पापा के थम्स अप साइन को देखकर उसने वर्ड को सही बोला। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.